खोया हुआ डेटा जो आपने डिलीट कर दिया है उसको कैसे वापस से लेके आ सकते हो। आपके डेस्कटॉप से डिलीट हो गया हो, चाहे आपके कोई फोल्डर से डिलीट हो गया हो, आपके मेमोरी कार्ड से डिलीट हो गया हो, पेन ड्राइव से डिलीट हो गया हो, आपका सिस्टम फॉर्मेट हो गया हो, सारा का सारा डेटा आपका लॉस्ट हो गया है, पर आप रिकवर करना चाहते हो, काफ़ी परेशान हो, तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मैं आपको दूंगा। यहाँ पर मैं रिव्यू करने वाला हूँ Tenorshare का four D D I G data recovery software, जिसकी वीडियो मैं काफ़ी सारी अपलोड कर चुका हूँ पहले भी, काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स आया क्योंकि ये एक प्रो लेवल का सॉफ्टवेयर है। इस वीडियो की हेल्प से आपको पूरा का पूरा डेमोन्स्ट्रेट करूंगा। तो गाइस चलते हैं फिर कंप्यूटर की स्क्रीन पे। यदि वीडियो पे नए हो और दो हज़ार चौबीस में नई नई वीडियोस देखना चाहते हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस तरीके की टेक्निकल टिप्स, रिव्यूज, वीडियोस मैं इस चैनल पे लेके आता रहता हूँ। मिलते हैं फिर कंप्यूटर की स्क्रीन पे बिना देरी के। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैंने एक लिंक दी है, उसको आपको क्लिक करना है और आप इसकी वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। तो यहाँ पर Tenorshare की वेबसाइट पे क्लियर कट ये विंडोज़ data recovery software है। आपको अपने कंप्यूटर के अंदर इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है। इस सॉफ्टवेयर की हेल्प से आप मल्टीपल फाइल फॉर्मेट की जितनी भी डिलीटेड डेटा होगा उसको आप रिकवर कर कर पाओगे, कोई भी लिमिट नहीं है फाइल की। तो यहाँ पर आपको सिंपली प्रो लेवल का सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आपको फ्री रिकवरी भी मिलेगी और यहाँ पे आपको पेड रिकवरी भी मिलेगी। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि यदि आपका ज़्यादा ज़्यादा डेटा है तो आप अपने इस प्रो लेवल के सॉफ्टवेयर को जाना, क्योंकि यहाँ पे आपको delete data recovery, recycle bin format और काफ़ी सारे रॉ डेटा, क्रैश डेटा और आपका पार्टीशन रिकवरी भी आपको यहाँ पर मिलने वाली है इस सॉफ्टवेयर की हेल्प से। तो गाइस चलते हैं फिर कंप्यूटर में, आपको मैं बताता हूँ वन बाय वन स्टेप पूरा कंप्लीट डेमोस्ट्रेट करता हूँ। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक फोल्डर से अपने डेटा को डिलीट करूँगा, जो डेटा डिलीट किया है उसी डेटा को वापस से लेके आऊँगा। तो यहाँ पर मैं अपने सिस्टम के अंदर लाइसेंस को पहले एक्टिवेट नहीं कर रहा हूँ। नॉर्मली जैसे आप डाउनलोड करोगे सिंपली मैं वही प्रोसेस फॉलो कर रहा हूँ। तो आपको यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उस वाली ई एक्स ई को डाउनलोड कर लेना है, इस सॉफ्टवेयर की ई एक्स ई को, और अपने कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करोगे, इंस्टॉल करते ही आपको यहाँ पर कुछ इंटरफेस मिलने वाला है। जो इंटरफेस मिलेगा काफ़ी सारा, मतलब काफ़ी अच्छा इंटरफेस है, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल यूज़र फ्रेंडली आपको बताया जाएगा, आपको कोई इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। आप इसके इंटरफेस को देख सकते हैं, आपकी सारी ड्राइव यहाँ पे शो हो जाएगी। शो होने के बाद आपको डेस्कटॉप भी मिलेगा, रिसाइकल बिन भी मिलेगी, आप कोई स्पेसिफिक लोकेशन को भी सिलेक्ट कर सकते हो। गाइज अब मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, मेरे यहाँ पर देखो डेस्कटॉप के अंदर कुछ डेटा पड़ा हुआ है। तो इस डेटा के अंदर काफ़ी सारी, मतलब इस इन फोल्डर के अंदर काफ़ी सारी आपको दिख रही होंगी। यहाँ पर मेरे थंबनेल्स है, जो मेरी फोटोज़ हैं, उन सारी फोटोज़ को यहाँ पर मैं डिलीट करूँगा। तो आपको वन बाय वन पहले ओपन करके दिखा देता हूँ। तो देखिए गाइस, यहाँ पर मैंने सारे अपनी थंबनेल्स को ओपन करके दिखाए। ये फोटोज़ है, इसकी जगह आपकी कोई फाइल भी हो सकती है। तो सारे थंबनेल्स यहाँ पे ओपन हो गए हैं, अब आप देख सकते हो। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक एक्सेल की फाइल यहाँ पर बनाऊंगा, बेसिकली एक क्रिएट करूंगा एक्सेल की फाइल को, और उस एक्सेल की फाइल के अंदर आपको कुछ डेटा डाल के दिखाऊंगा।
गाइस कभी कभी क्या होता है कि हमारी एक्सेल की फाइल जो इंपॉर्टेंट फाइल होती है, चाहे अपने ऑफिस में हम वर्क कर रहे हैं, अपना काम जितना भी वर्क कर रहे हैं वो एक्सेल की फाइल में सेव करके रख रहे हैं और पता चला कि वो फोल्डर ही डिलीट हो गया, या फिर हो सकता है कि डेस्कटॉप से किसी ने डिलीट कर दिया हो, या एक्सीडेंटली हमारी कोई ड्राइव क्रैश हो गई है। उस केस में क्या करोगे आप, उस केस में आपको डेटा रिकवरी टूल की ज़रूरत पड़ती है। चाहे कोई भी यूज़ करो, मैं ये नहीं कह रहा कि आप इसी को यूज़ करो, बट यहाँ पर आपको जो रिजल्ट मिलेगा वो किसी भी सॉफ्टवेयर में नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर देखो कुछ मैंने वैल्यूज़ को ऐड करा दिया जिसके जिससे आपको पता चल जाएगा कि जो मैं रिकवर कर रहा हूँ क्या वो वही फाइल है क्या। तो यहाँ पर मैंने सारा का सारा डेटा यहाँ पर फिल कर दिया, अपने एक डमी डेटा फिल कर दिया है। सेम ही मैं यहाँ पे प्रोसेस फॉलो करूँगा। अपने एम एस वर्ड का एक मैंने यहाँ पर क्रिएट किया है और क्रिएट करने के बाद यहाँ पर सिंपली मैं कुछ टाइप कर दूंगा। करने के बाद ये डेटा मेरा जो होगा एज it is recover होगा। गाइज यहाँ पर मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पर मैं अभी फ्री टूल को यूज़ करने वाला हूँ। यहाँ पर मैं आ, कोई भी प्रो लेवल का सॉफ्टवेयर को अपडेट नहीं करूंगा। यहाँ पर पहले मैं फ्री में यूज़ करूंगा उसको, फ्री में क्या क्या मिल सकता है वो आपको बताऊंगा। उसके बाद आप खुद डिसाइड करना कि क्या आपको इसके प्रो वर्जन पे जाना है या नहीं जाना। तो यहाँ पे मैंने शिफ्ट डिलीट कर रहा हूँ सारी फाइल्स को, आप देख सकते हो इस फोल्डर की सारी फाइल्स को मैंने शिफ्ट डिलीट कर दिया है। अब आपको क्या करना है, सिंपली मैं यहाँ पर रिसाइकल बिन भी आपको डिलीट करके दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको कोई भी शक ना रहे, कोई भी आपको कंफ्यूजन ना रहे कि मैंने रिसाइकल बिन में तो सेव नहीं करा। तो मैंने यहाँ पे दोनों चीज़ों को, दोनों लोकेशंस को एम्प्टी कर दिया है। अब मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, अपने सॉफ्टवेयर को यहाँ पे ओपन करूँगा और सिंपली अपने डेस्कटॉप वाले जो लोकेशन होगी उसको स्कैन कर दूंगा और फिर आप देखना गाइस जादू, जितनी भी फाइल्स डिलीट हुई है वो एज it is यहाँ पर मिलने वाली है। तो गाइस यहाँ पे मैंने डेस्कटॉप वाले ऑप्शन को यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है, सेलेक्ट करने से पहले यदि आपके डेस्कटॉप पे आपको पता ही कौन सी लोकेशन से हुआ है तो सिंपली आपको उसकी लिंक कॉपी पेस्ट कर देनी है और यहाँ पे स्कैन कर देना है। यदि डेस्कटॉप पे क्लिक करोगे तो सारी फाइल्स आपकी स्कैन होगी। आप पर्टिकुलर लोकेशन को सिलेक्ट करोगे सेलेक्ट फोल्डर करके तो आपकी उस लोकेशन का ही डेटा आपको मिलने वाला है। तो सारी फाइल्स यहाँ पे स्कैन होकर अब मुझको दिखने वाली है। अब यहाँ पर आपकी चॉइस है कि आपका डेटा यदि रिकवर हो गया है, आपको यहाँ पर आपका डेटा दिख रहा है, तो आपको अपडेट करना है सॉफ्टवेयर को, मतलब इसका लाइसेंस वर्जन लेना है या नहीं लेना वो आपके ऊपर है। गाइज मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर यदि आप लाइसेंस वर्जन नहीं लेते हो तो आपको सिंपली अपने जो भी आपकी फाइल्स होंगी उसका प्रीव्यू दिख जाएगा, मतलब आपको पता चल जाएगा कि आपकी फाइल किस तरीके से ओपन होने वाली है। जैसे मैं आपको देखो यहाँ पे चेक करके दिखाता हूँ, तो मेरे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारी फाइल्स यहाँ पे ऑलमोस्ट रिकवर हो गई है। मेरी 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 इमेज फाइल्स थी, मेरी यहाँ पर बोल सकते हैं कि मेरी एक्सेल की फाइल्स थी। तो मैं यहाँ पे प्रीव्यू वाले बटन पे क्लिक करता हूँ और आप देख सकते हैं कि मुझको यहाँ पे प्रीव्यू दिख रहा है, जो मेरा डॉक्यूमेंट है, जो मेरी एक्सेल की फाइल है उसका भी प्रीव्यू दिख रहा है। बट यहाँ पर एक नीचे वाटर मार्क टाइप का आ रहा है कि आपको प्रो वर्जन में ही अपडेट करना पड़ेगा, तभी आप उसको रिकवर कर पाओगे। तो गाइस प्रो लेवल के वर्जन पे जब जाना ही है तो आप ईजिली इसको परचेज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर डेटा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप करना। मेरा डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है तो मैं नहीं कर रहा हूँ, मैंने देख लिया कि हाँ ठीक है यार डेटा था। यदि आपको करना है तो आपको अपडेट वाले अपडेट प्रो वाले बटन पे क्लिक करना है। काफ़ी सारे पैक्स मिलेंगे आपको, वन मंथ का भी मिलेगा लाइसेंस, वन ईयर का भी मिलेगा और लाइफ टाइम तक का भी मिलेगा।
तो आप इजीली अपने बजट के हिसाब से इसको परचेज कर लेना, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। और गाइज हो सकता है कि फ्यूचर में मैं कोई ऐसा गिव अवे भी करूं कि जो आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट की के लिए भी मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं। तो गाइज वीडियो को देखते रहना, कंटिन्यू कमेंट करते रहना कंटिन्यूसली, क्योंकि मैं कोई भी बंदे को एक गिव अवे में की भी दे सकता हूँ। तो यहाँ पर मेरी जो फाइल्स है सारी ऑलमोस्ट रिकवरेबल स्टेट में है, मैं चाहता हूँ तो मैं रिकवर कर सकता हूँ। यहाँ पर तो मेरी सारी फाइल्स ओपन हो गई है। यदि आपकी भी फाइल ओपन हो गई है तो आप इसका प्रो लेवल का वर्जन एक बार यूज़ करके देखना, यदि इंपॉर्टेंट डेटा है तो आपका, क्योंकि यहाँ पर आपको थर्टी डेज की मनी बैक गारंटी मिलती है, twenty four into seven online support मिलता है। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर इस सॉफ्टवेयर में जो भी अपडेट्स आते हैं वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, क्योंकि इस सॉफ्टवेयर के अंदर काफ़ी सारे अपडेट्स आते रहते हैं। जैसे आपको पार्टीशन रिकवरी मिल जाता है, आपको डिलीट डुप्लीकेट फाइल डिलीटर भी मिल जाता है, मतलब काफ़ी सारे ऐसे हैं जो आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट अपडेट हो जाते हैं। तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है आपको, बल्कि एक एक्स्ट्रा फीचर मिल रहा है सॉफ्टवेयर के अंदर। तो आप इसको ट्राई जरूर करना और आपको इस वीडियो से हेल्प मिलती है तो कमेंट कर देना, वीडियो के लिए लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में कंटिन्यूसली वीडियो आती रहेगी इस चैनल पे। मैं गाइस मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तो bye bye, thank you so much, जय हिंद।